om shanti. आज दिनांक 22 april 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। आज बाबा वरदान में बोले, अपने ऑक्यूपेशन की स्मृति द्वारा मन को कंट्रोल करने वाले राजयोगी भव। आज बाबा हम बच्चों को राजयोगी भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, अपने ऑक्यूपेशन की स्मृति द्वारा मन को कंट्रोल करने वाले राजयोगी भव। डिटेल में बाबा बोले, अमृत बेले तथा सारे दिन में बीच बीच में अपने ऑक्यूपेशन को स्मृति में लाओ कि मैं राजयोगी हूं। राजयोगी की सीट पर सेट होकर रहो। राजयोगी माना राजा, उसमें कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर दोनों होती हैं। अर्थात आज बाबा हम बच्चों को राजयोगी की गुह्य परिभाषा बताते कि राजयोगी माना ऐसा राजा जिसमें कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर हो, जो सदा इस स्मृति में रहे कि मैं कौन हूं, मैं किसकी हूं, मैं क्या कर्म कर रही हूं। तो राजयोगी बाबा हम बच्चों को बनाते, राजयोग सिखाते। राजयोगी अर्थात मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा, मैं राजा आत्मा, सर्व कर्मेंद्रियां सर्व ज्ञानेंद्रियां मेरी कर्मचारी, सर्व शक्तियां मेरी कर्मचारी, मेरा संकल्प, मेरे बोल, मेरे आर्डर अनुसार मेरे कर्म। तो राजयोगी अर्थात राजाई का योग, उस पिता परमात्मा की याद में रहकर अपने लक्ष्य की स्मृति रखना, अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर बढ़ना, उसमें कंट्रोलिंग पावर और रूलिंग पावर, अर्थात जो मर्यादाएं हैं, जो लक्ष्य मुझे मिला मर्यादा पुरुषोत्तम बनने का, उसकी स्मृति रहना। तो राजयोगी बनकर मुझे उस पिता परमात्मा की याद में रहना, उस पिता परमात्मा से मिली श्रीमत अर्थात मर्यादा के अंदर रहकर संकल्प, बोल और कर्म करना, और उसके अलावा कुछ भी आए तो उस पर कंट्रोल एक सेकंड में करना, यही राजयोगी की गुह्य परिभाषा बाबा बताते।
आगे बाबा बोले, वह एक सेकेंड में मन को कंट्रोल कर सकते हैं, वह कभी अपने संकल्प, बोल और कर्म को व्यर्थ नहीं गवा सकते। अगर चाहते हुए भी व्यर्थ चला जाता है तो उसे नॉलेजफुल व राजा नहीं कहेंगे। अर्थात व्यर्थ से मुक्त बनना, व्यर्थ पर कंट्रोल रखना, अपने बोल, संकल्प, कर्म मर्यादा के अंदर रहकर करना, यही बाबा कहते सच्चे सच्चे राजयोगी की निशानी है। तो राज राजा वही बनेगा जो अभी स्वराज्य अधिकारी है, वही विश्व राज्य अधिकारी बनेगा। तो राज्य अधिकारी अर्थात स्वराज्य अधिकारी अपने मन, बुद्धि, संकल्प, बोल, कर्म सभी पर अपना आर्डर चलाना, राजयोगी की सीट पर सेट होकर अपने सिंहासन पर बैठकर सर्व कर्मेंद्रियों, ज्ञानेंद्रियों को कर्म में लाना, संकल्प, बोल, मन, बुद्धि, संस्कार को आर्डर अनुसार चलाना, यही बाबा कहते स्वराज्य अधिकारी आत्मा है। और जो अभी स्वराज्य अधिकारी आत्मा है वही भविष्य में विश्व राज्य अधिकारी आत्मा होगी, जिसके लिए बाबा पुरुषार्थ बताते राजयोगी बनो। राजयोगी की बाबा ने परिभाषा बताई, व्यर्थ पर सेकंड में कंट्रोल करना, रूल अर्थात मर्यादा में रहकर कर्म करना, एक भी कर्म व्यर्थ न गवाना। जिसने एक भी संकल्प, बोल, कर्म व्यर्थ गवाया अर्थात वह नॉलेजफुल राजयोगी आत्मा नहीं है। तो खुद को नॉलेजफुल अर्थात ज्ञान के स्वरूप में स्थित रखना है, राजा बनकर हर कर्म कराना है, मर्यादा में रहकर लक्ष्य को स्मृति में रख संकल्प, बोल और कर्म करना है। स्लोगन में बाबा बोले, स्व पर राज्य करने वाले ही सच्चे स्वराज्य अधिकारी हैं। स्व पर राज्य करने वाले ही सच्चे स्वराज्य अधिकारी हैं। अर्थात स्वयं पर कंट्रोल, मैं आत्मा राजा, मेरे कर्मचारी मन बुद्धि संस्कार, मेरी कर्मेंद्रियां ज्ञानेंद्रियां, जैसे मैं चाहूं वैसे उन्हें चलाऊं, जब चाहूं जब जहां स्थित कर दूं, जब चाहे जब कार्य में लगाऊं।
तो बाबा कहते ऐसी स्व पर राज्य करने वाली आत्मा ही स्वराज्य अधिकारी आत्मा है। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा सार में बोले, मीठे बच्चे, बाबा आया है तुम बच्चों से दान लेने। तुम्हारे पास जो कुछ पुराना किचड़ा है उसे दान दे दो तो पुण्य आत्मा बन जाएंगे। बाबा आया है तुम बच्चों से दान लेने, तुम्हारे पास जो कुछ भी पुराना किचड़ा है उसे दान दे दो तो पुण्य आत्मा बन जाएंगे। प्रश्न किया बाबा ने, पुण्य आत्मा, पुण्य की दुनिया में चलने वाले बच्चों प्रति बाप की श्रीमत क्या है? पुण्य की दुनिया में चलने वाले बच्चों प्रति बाप की श्रीमत क्या है? उत्तर में बाबा बोले, मीठे बच्चे, पुण्य की दुनिया में चलना है तो सबसे ममत्व मिटा दो, पांच विकारों को छोड़ो, इस अंतिम जन्म में ज्ञान चिता पर बैठो, पवित्र बनो तो पुण्य आत्मा बन पुण्य की दुनिया में चले जाएंगे। ज्ञान योग को धारण कर अपनी देवीय चलन बनाओ। बाप से सच्चा सौदा करो, बाप तुम्हारे से लेते कुछ नहीं, सिर्फ ममत्व मिट जाए। उसकी युक्ति बाबा बताते हैं, बुद्धि से सब कुछ बाप के हवाले कर दो, सब कुछ बाबा का, करण करावन हार बाबा, मैं आत्मा निमित्त, यही स्मृति रखने की बाबा श्रीमत देते। गीत सुनाया बाबा ने, इस पाप की दुनिया से कहीं दूर ले चल। आज बाबा ने धारणा के लिए मुख्य सार में पहला पॉइंट बोले, अपना खाता खराब ना हो, इसके लिए बहुत खबरदार रहना है, कभी कुल कलंकित नहीं बनना है, पढ़ाई रोज पढ़नी है, मिस नहीं करनी है। अपना खाता खराब ना हो उसके लिए बहुत खबरदार रहना है, कभी कुल कलंकित नहीं बनना है, पढ़ाई रोज पढ़नी है, मिस नहीं करनी है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, श्रवण कुमारी, श्रवण कुमार बन ज्ञान कवांठी अर्थात कांवर पर सबको बिठाना है, मित्र संबंधी को भी ज्ञान दे उनका कल्याण करना है। श्रवण कुमार कुमारी बन ज्ञान कवाठी अर्थात कांवर पर सबको बिठाना है, मित्र संबंधी को भी ज्ञान दे उनका कल्याण करना है। आज बाबा ने महावाक्य में मातेश्वरी जी के महावाक्य रखे, जिसमें मातेश्वरी जी बोली, इस अविनाशी ज्ञान पर अनेक नाम धरे हैं, इस अविनाशी ज्ञान पर अनेक नाम धरे हैं, इस अविनाशी ईश्वरीय ज्ञान पर अनेक नाम धरे गए हैं। कोई इस ज्ञान को अमृत भी कहते हैं, कोई ज्ञान को अंजन भी कहते हैं। गुरु नानक ने कहा ज्ञान अंजन गुरु दिया, कोई ने फिर ज्ञान वर्षा कहा, क्योंकि इस ज्ञान से ही सारी सृष्टि सब्ज अर्थात हरी भरी बन जाती है। जो भी तमो प्रधान मनुष्य हैं वो सतो प्रधान बन जाते हैं और ज्ञान अंजन से अंधकार भी मिट जाता है। इस ही ज्ञान जो फिर अमृत भी कहते हैं, जिसे जो जिससे जो मनुष्य पांच विकारों की अग्नि में जल रहे हैं उससे वे ठंडे हो जाते हैं। देखो गीता में परमात्मा साफ कहते हैं, काम धेनु क्रोधेसु कामेसु क्रोधेसु, उसमें भी पहला मुख्य है काम, जो ही पांच विकारों में मुख्य बीज है। बीज होने से फिर क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आदि झाड़ पैदा हो जाता है। उससे मनुष्यों की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, उस पर ही बुद्धि में ज्ञान की धारणा होती है। अब ज्ञान धारण पूर्ण बुद्धि में हो, उसके लिए विकारों के बीज को खत्म करना है। तो बाबा जो हम बच्चों को ज्ञान देते वह सच्चा सच्चा अविनाशी ज्ञान। अब वो जो सच्ची मर्यादा बताते उस मर्यादा का पालन कर एक दो को ऐसे मर्यादा में चलाना है। तो मनुष्य का पहला फर्ज है वो जो कोई नहीं जानता, बस इतना ही प्रचार करते हैं कि मर्यादा में रहो, मगर इतना भी नहीं जानते कि मनुष्य की पहली मर्यादा कौन सी है। मनुष्य की पहली मर्यादा है निर्विकारी बनना। तो बाबा निर्विकारी बनाकर हमारी बुद्धि को पवित्र बनाकर इस ज्ञान द्वारा हमें अविनाशी ज्ञान की धारणा कराते, हमारे विकर्मों को भी भस्म करते और हमें निर्विकारी बनाते। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य। ओम शांति।